साई की बात। बच्चे, इंसान की प्रवृत्ति होती है, जब वो सफलता प्राप्त करता है, हासिल करता है ना, जब वो सफलता का स्वाद चखता है, तब उसके अंदर घमंड आ जाता है, तब वो सामने वालों को कुछ नहीं समझता, तब वो चींटी से बाज बन जाता है। तो मेरे बच्चे, ये गलती तुम कभी मत करना। जब भी तुम सफलता प्राप्त करो ना मेरे बच्चे, तो अपने अंदर विनम्रता और दया का भाव हमेशा रखना मेरे बच्चे। कभी भी चींटी को कम मत समझना मेरे बच्चे। जो तुम्हारे आसपास चींटियाँ हैं ना, वो कमज़ोर नहीं हैं, वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होती हैं। उनकी शक्ति को, उनके सामर्थ्य को कभी आंकना मत मेरे बच्चे, क्योंकि एक वक्त चींटी का भी आता है। तो हमेशा याद रखना मेरे बच्चे, कभी भी तुम्हारे अंदर अहंकार और घमंड ना आए मेरे बच्चे। और वैसे तो ये मेरे बच्चों की खासियत है, वो चाहे कितना भी आगे से आगे क्यों ना बढ़ जाए, उनके अंदर अहंकार और घमंड नहीं आता, क्योंकि मेरे बच्चे दया का भाव रखते हैं, हमेशा सबकी मदद करते हैं, सबके लिए अच्छा सोचते हैं। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, और तुम्हारे अंदर ये गुण है मेरे बच्चे, इसलिए तो तुम मेरे बच्चे हो। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, तुम्हारे पास इलाज के लिए संपूर्ण पैसे नहीं हैं मेरे बच्चे। मैं जानता हूँ जितने पैसे तुम्हें चाहिए वो नहीं है मेरे बच्चे, लेकिन तुम चिंता मत करो, तुम्हारा इलाज होगा और उतने में ही होगा जितने तुम्हारे पास पैसे हैं, और बाकी जो भी ज़रूरत पड़ेगी तुम्हारा साईं है वो सब करवा देगा। और रोज़ नित्य प्रतिदिन उदी लो मेरे बच्चे, तुम रोज़ उदी लोगे ना तो तुम्हें जल्दी असर होगा, और देखना मेरे बच्चे, तुम्हारी बीमारी भी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तुम बिल्कुल चिंता मत करना। और सुनो, मैंने दान को विशेष दर्जा दिया है, जानते हो क्यों? क्योंकि इससे किसी की आत्मा तृप्त होती है। दान दोगे, अन्नदान दोगे मेरे बच्चे, चाहे वो जानवर को दो या किसी इंसान को दो, बस किसी की आत्मा को तृप्त करना है, और वो तुम करते भी हो। मुझे बहुत अच्छा लगता है मेरे बच्चे, तुम्हारे हाथों से जो ये सेवा है ना, ये बहुत विशेष होती है, बहुत ख़ास होती है, जो सिर्फ मैं तुमसे लेता हूँ मेरे बच्चे, और तुम वो करते भी हो, बहुत सच्चे मन से और भाव से करते हो। मुझे बहुत अच्छा लगता है। और सुनो, चाहे परिस्थितियाँ कितनी भी विपरीत क्यों ना हो जाए मेरे बच्चे, लेकिन अगर तुम समझदारी दिखाओगे ना तो तुम वहाँ से भी बाहर निकल आओगे, क्योंकि तुम्हारा साईं तुम्हारे स्वयं नज़दीक रहता है, हमेशा रहता हूँ मेरे बच्चे, मैं तुम्हारे बहुत पास रहता हूँ। जब भी मुझे पुकारोगे ना तो तुम मुझे वहाँ पाओगे, अपने पास पाओगे, और तुम इसका एहसास भी कर पाओगे कि मैं तुम्हारे पास हूँ, तुम्हारे साथ हूँ। तो बस समझदारी से आगे निकल जाना, बाकी मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। जहाँ भी समझ ना आए मुझसे पूछ लेना, मैं तुम्हें समझाऊंगा और बताऊंगा भी मेरे बच्चे। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि जो तुम इधर उधर बाहर जा रहे हो ना आजकल खाने पर, तो मेरे बच्चे तो अपने खाने पीने पर थोड़ा ध्यान रखो मेरे बच्चे, वही खाओ जो तुम्हारे लिए पौष्टिक है।
तुम चीज़ों को सामने देखते हो, जब चीज़ें तुम्हारी पसंद की होती हैं तो तुम्हारे मुंह में पानी आ जाता है, लेकिन तुम अपने स्वास्थ्य को भूल जाते हो, मेरी कही बातों को भूल जाते हो। जानते हो ना कि मैंने तुम्हें कितनी बार मना किया है कि वो चीज़ें नहीं खानी जो तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो क्यों करते हो मेरे बच्चे ऐसा? मत किया करो, आगे से याद रखना और वो चीज़ें बिल्कुल मत खाना। और मैं कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ, जो उनकी परीक्षाएं हैं ना मेरे बच्चे, जब भी परीक्षाएं देने जाओ तो माथे पर उदी लगाकर घर से निकलना मेरे बच्चे। देखना तुम बहुत अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होगे मेरे बच्चे, तुम बिल्कुल चिंता मत करना और आगे के रास्ते भी तुम्हारे बहुत अच्छे खुल जाएंगे, तुम देखना मेरे बच्चे। और अपने कुछ बच्चों को समझाना चाहता हूँ कि हमेशा अपने जीवन में, अपने व्यवसाय में हमेशा ईमानदार रहना मेरे बच्चे। ज़्यादा के चक्कर में वो मत खो देना जो तुम्हारे हक का है मेरे बच्चे। हमेशा ईमानदार रहो। तुम जितना ईमानदारी से काम करोगे ना, तुम्हें बहुत नहीं बहुत बहुत ज़्यादा मिलेगा। बस सही राह पे चलना मेरे बच्चे, कभी गलत राह मत चुन लेना। अपने साईं के भरोसे, अपने साईं के विश्वास पर हमेशा सही राह पे चलना मेरे बच्चे। गलत चीज़ों में मत जाना। अगर गलत सोच आए भी तो हमेशा मुझे याद कर लिया करो, फिर तुम्हारे मन से ये गलत विचार निकल जाएंगे। देखना मेरे बच्चे, खुश रहो, बहुत सारा प्यार मेरा। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।